दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। भारतीय जनता पार्टी में एक कहावत है या भारतीय जनता पार्टी में एक बात कही जाती है कि एक चुनाव खत्म होते ही भारतीय जनता पार्टी दूसरे चुनाव की तैयारी में लग जाती है। और यही कारण है कि भारतीय जनता पार्टी आज देश की सबसे बड़ी पार्टी बन चुकी है। और देश की सबसे बड़ी पार्टी नहीं, आने वाले चुनाव के लिए भी जो उनकी तैयारियां हैं महाराष्ट्र और झारखंड के लिए, उनको देख करके भी आप कह सकते हैं आज झारखंड के चुनाव के लिए भारतीय जनता पार्टी ने जो उनके गठबंधन सहयोगी हैं उनमें सीटों का बंटवारा कर लिया। खैर, मैं आपके साथ जिस मुद्दे को लेकर हूं वो हरियाणा को लेकर है। और मैं आपसे कह रहा था कि भारतीय जनता पार्टी एक चुनाव खत्म होते ही दूसरे चुनाव की तैयारी शुरू कर देती है। आपने मेरे चुनाव के दौरान वीडियो देखे होंगे। पिछले चुनाव में मैंने आपसे कहा था और मैंने आपको रीजन बताए थे कांग्रेस के हारने के। एक कारण मैंने आपको बताया था कि हरियाणा के अंदर एससी यानी कि जो शेड्यूल कास्ट रिजर्वेशन होता है उसके अंदर एससी और डीएससी, एक शेड्यूल कास्ट वो कि जिनको उनका राइट्स, उनके अधिकार, उनके हक मिल रहे हैं, और दूसरा वो वर्ग जो उन अधिकारों से, हकों से वंचित रह गए, और उसको नाम दिया गया डीएससी। डीएससी का मतलब है Deprived शेड्यूल कास्ट, यानी कि वो दलित समाज जो अपने हकों से वंचित चल रहा है। आपको बताता चलूं कि हरियाणा के अंदर खासकर, वैसे तो देश के कई हिस्सों में रहा, खासकर हरियाणा के अंदर नौकरियों में आरक्षण को लेकर के जो एससी एसटी के लिए आरक्षण और जो बीसी के लिए आरक्षण हुआ करता था उसको वर्गों में बांटा हुआ था, उसकी कैटेगरी थी। 2004 से पहले का अगर आप देखें तो फिर एससी ए और एससी बी हुआ करते थे, इसी प्रकार बीसी ए और बीसी बी हुआ करते थे। समय बदला, बीसी ए और बीसी बी से तो ओबीसी पर आया सीधा सिस्टम, और जो एससी कैटेगरी थी उसके अंदर एससी ए और बी को हटा करके सीधा एससी कर दिया गया। जब ऐसा हुआ तो यानी कि दलित समाज के लिए, शेड्यूल कास्ट के लिए एससी एसटी का जो रिजर्वेशन था वो उसका जो फायदा था कुछ चुनिंदा जाति उपजातियों को मिलना शुरू हो गया। और यहीं से शुरू हुई अधिकार की लड़ाई और यहीं से शुरू हुआ डीएससी का आंदोलन, Deprived शेड्यूल कास्ट यानी कि वंचित दलित समाज, जिसके अंदर लगभग 36 जातियां और उपजातियां हैं, उन सब ने इकट्ठे होकर के अपना एक सामाजिक आंदोलन शुरू किया और बात सुप्रीम कोर्ट तक गई। जब सुप्रीम कोर्ट तक बात पहुंची तो डीएससी समाज ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर कहा कि 2004 के बाद जब से यानी कि दलित आरक्षण के अंदर वर्गीकरण को खत्म किया गया, एससी ए और एससी बी कैटेगरी खत्म हुई, तो उसके बाद में एससी ए समाज की लगभग 35-36 जाति और उपजातियों को उनका अधिकार नहीं मिले, उनके राइट्स नहीं मिले, वो अपने हकों से वंचित होते चले गए।
सुप्रीम कोर्ट में जो याचिका दायर की गई उसका एक आधार बनाया गया और उसके अंदर बताया गया कि किस प्रकार से 2004 के बाद में ग्रुप ए और ग्रुप बी की नौकरियों के अंदर, चाहे वो बड़े अधिकारी थे और चाहे फिर कर्मचारी, उसके अंदर किस प्रकार से जो एससी आरक्षण हुआ करता था, एससी एसटी आरक्षण, उस आरक्षण के अंदर कैसे एक प्रकार से एससी ए डीएससी बनता गया, यानी कि वो डीप्रोवाइड होता गया, उनको वंचित रखा गया। वो किसी सोच से था, किसी षड्यंत्र से था या वो अनायास था। मामला जब सुप्रीम कोर्ट में गया था तो लंबी सुनवाई चलने के बाद 30 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था और सुप्रीम कोर्ट ने कोटे के अंदर कोटा करने की बात कही, यानी कि जो एससी एसटी के लिए जो आरक्षण रिजर्वेशन मिलता है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि उसके अंदर अब कैटेगरी बांट सकते हैं। ये सरकार अपने अधिकार पर कर सकती है, ये सरकार के अधिकार क्षेत्र में है कि वो उसको कैटेगरी में बांट दे। मैंने आपको अपने वीडियोस में पहले कई बार बताया था कि जब ये फैसला हुआ तो उसके अंदर बाद डीएससी समाज के लोग, डिप्रोवाइड शेड्यूल कास्ट समाज के लोग मिले थे हरियाणा के नेताओं से। भूपेंद्र सिंह हुड्डा से भी मिले थे, नायब सिंह सैनी से बात भी हुई थी। भूपेंद्र सिंह हुड्डा तो कोई संतोषजनक फैसला नहीं दे पाए थे, लेकिन नायब सिंह सैनी ने कहा था कि अगर सरकार हमारी बनी, अगर भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आई तो सत्ता में आते ही पहली कैबिनेट के अंदर डीएससी समाज को उनके राइट्स, जो उनके हक हुकूक हैं, उनके अधिकार हैं, वो उनको दिए जाएंगे। कहा गया कि जो दलित समाज के जो वर्गीकरण के अंदर, यानी कि जो आरक्षण के अंदर वर्गीकरण करना है, उसको हम मंजूरी देंगे। और आज कैबिनेट की पहली बैठक हुई और कैबिनेट की पहली बैठक के अंदर ही मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने जो एक वादा किया था अपना, जो वायदा किया था डीएससी समाज को अधिकार देने का और उनका वर्गीकरण करने का, आज अपनी पहली कैबिनेट की बैठक के बाद जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मीडिया कर्मियों से बातचीत की, तो उसके अंदर बता दिया कि कैबिनेट ने फैसला कर लिया है कि डीएससी समाज को अब अलग से आरक्षण दिया जाएगा एससी एसटी कोटे के अंदर, यानी कि जो एससी आरक्षण जो है, शेड्यूल कास्ट का जो रिजर्वेशन है, उसके अंदर एससी और डीएससी डिप्रोवाइड शेड्यूल कास्ट को भी उनका अधिकार मिलेगा। हालांकि वो भी क्राइटेरिया फिक्स नहीं हुआ कि किस रेशियो में कितने परसेंट में मिलेगा, लेकिन संभवतः ये जरूर है कि जिसकी जितनी भागीदारी उतनी उसकी हिस्सेदारी, जो राहुल गांधी कहते रहे हैं। लेकिन बिना किसी आवाज के, बिना किसी शोर शराबे के हरियाणा के अंदर भारतीय जनता पार्टी नायब सिंह सैनी की सरकार ने जो वादा किया था उसको अब जब दोबारा सरकार भारतीय जनता पार्टी की बनी, नायब सिंह सैनी मुख्यमंत्री बने, तो जो वायदा किया था पहले वायदे में उसको पूरा कर दिया। आप सुनिए क्या कह रहे हैं नायब सिंह सैनी।
कैबिनेट की बैठक के अंदर, ये पहली हमारी कैबिनेट की बैठक थी, माननीय सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले का हमारी कैबिनेट ने वो सम्मान किया है जो एससी में वर्गीकरण का मामला था, वो तुरंत उस माननीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले को सम्मान देते हुए हमने ये फैसला किया है कि जो वर्गीकरण के ऊपर माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, आज से ही लागू करने का फैसला हमने लिया है।
तो इसमें नायब सिंह सैनी बता रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के, माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश अनुसार हमने अब रिजर्वेशन के अंदर कैटेगरीज को बांटेंगे, उसके अंदर डिवाइड होगा और सभी को जो डीएससी समाज है, डिप्राइव्ड शेड्यूल कास्ट है, उनको भी उनका अधिकार मिलेगा। और इसके साथ साथ ही जारी हो गया फिर अधिसूचना भी, जिसके अंदर 36 जातियों और उपजातियों को स्थान दिया गया। आपको मैं बताता हूं सिलसिलेवार तरीके से कि कौन सी जातियों को इसके अंदर अब जोड़ा गया है जो डीएससी कैटेगरी में आएंगे, यानी कि डीप्राइव्ड शेड्यूल कास्ट, यानी कि वंचित दलित समाज, जिनके लिए कहा गया है कि उनको उनके पूरे अधिकार नहीं मिले, उनमें जो 36 जातियां जोड़ी गई हैं, जाति उपजातियां, उसके अंदर धामी है, वाल्मीकि है, बंगाली है, बरार है, बरार के साथ बुरार और बेरार उपजाति भी हैं, बटवाल है, बटवाल के साथ बरवाला उपजाति भी है, भूरिया भी है, भूरिया के साथ बावरिया भी है, बाजीगर है, बंजारा है, चनाल है, डागी है, ड्रेन है, देहा है, धानक है, डोगरी है, दुम्मा है, गागरा है, इसके साथ खटीक है, कोरी कोरी है, इसके साथ में कबीरपंथी है यानी कि जुलाहा। बाद में इसमें आते हैं तो मरजिया है, मजहबी हैं, मेघ हैं, नट हैं, ओड हैं, पासी हैं, प्रेमा हैं, पीसरा हैं, सैनाल हैं, सांसी हैं, संसोई हैं, सिकरीबंद हैं, सिकलीगर हैं, बावरिया हैं, यानी कि 36 जातियां और उपजातियां ऐसी हैं जिनको अब डीएससी समाज के साथ यानी कि डिप्राइव्ड शेड्यूल कास्ट में जोड़ते हुए अब इनको एससी एसटी के रिजर्वेशन में उनका राइट्स मिलेंगे। इसे कहा जाता है कि अगली तैयारी। इसलिए मैं आपसे कह रहा था कि भारतीय जनता पार्टी अगली तैयारी पहले साथ साथ कर लेती है। आपको ध्यान होगा मैंने बताया था। और इसके साथ मैं अगर बताऊं तो आपको खाली राजनीतिक बात में अगर आप जोड़ें तो ये तो राजनीतिक बात हो गई, लेकिन सामाजिक आंदोलन जब जब चले हैं, सामाजिक रूप से अगर किसी को बराबरी का हक देना है तो फिर उसके अंदर देखा जाता है कि उनको बराबर लाया जाए जो वंचित रह गए। अगर सामाजिक भागीदारी, सामाजिक बराबरी और सामाजिक साहूकार को आपने आगे बढ़ाना हो अपने राज्य के अंदर, अपने क्षेत्र के अंदर, प्रदेश के अंदर, देश के अंदर, तो फिर ढूंढा जाता है कि जो वंचित रह गए, शोषित रह गए, जो पीड़ित है, उनको उनका राइट्स मिलना चाहिए। और डिप्राइव्ड शेड्यूल कास्ट का तो आंदोलन चला ही इसी बात पर था। डिप्राइव्ड शेड्यूल कास्ट ने तो अपने आंदोलन को धार इसी बात पर दी थी कि जिन लोगों को उनके अधिकार नहीं मिले। और जब ये सुप्रीम कोर्ट में मामला गया था, मैंने आपको बताया, जब ये सुप्रीम कोर्ट में मामला गया था तो उसका आधार ही यही था कि जब से एससीए और एससीबी कैटेगरीज को खत्म किया गया तो फिर एससीए के बड़ी जातियां, उपजातियां सरकारी नौकरियों में, सरकारी नौकरियों में भागीदारी में वंचित होती चली गई और उनको वो अधिकार नहीं मिले जितने उनके अधिकार थे।
राजनीति हो या समाजनीति हो, हमेशा ये कहा जाता है और राहुल गांधी ने तो इसको मुद्दा बनाया हुआ है। राहुल गांधी अगर कहें तो भारतीय जनता पार्टी जवाब दे सकती है कि वो लोग केवल मुद्दा बनाते हैं और भारतीय जनता पार्टी कह सकती है कि हम मुद्दों पर काम करते हैं। अगर आप नायब सिंह सैनी की आज की घोषणा को देखें तो आप इसको भी फिर तीन बातों में देख सकते हैं। नंबर एक तो पहली कलम से चुनावी वायदे को पूरा करना, जो कहा गया हो कि अगर हमें सरकार हमारी आएगी तो हम पहली कलम से पहली कैबिनेट के अंदर इसको पास करेंगे, वो हुआ। अगर दूसरी बात इसके अंदर आती है तो फिर दूसरी बात यह हुई कि वंचित और पीड़ितों, शोषितों के लिए खासकर, यहाँ वंचित की बात है, वंचित की और जिसके राइट्स छीन लिए जाए, जिनको उनका अधिकार पूरा नहीं मिले, तो फिर वो पीड़ित और शोषित की गिनती में तो वैसे ही ऑटोमेटिक आ जाते हैं। डिप्राइव्ड शेड्यूल कास्ट को उनके हक दिलाने के लिए अगर ये बात चलती है तो फिर ये दूसरा दूसरा हित सत्ता है समाज का कि जो वंचित थे उनको उनके अधिकार मिले। और सबसे प्रमुख आ जाता है कि सामाजिक भागीदारी, यानी कि जिनको भागीदारी पूरी नहीं मिल रही उनको उनका पूरे हक मिले। तो इन तीन चीज़ों को देखते हुए एक तरफ जहां राजनीतिक एक फलसफा तैयार किया गया, राजनीतिक संदेश दिया गया कि हम जो कहते हैं वो करते हैं। दूसरा, वंचित समाज को, खासकर एससी दल, अनुसूचित जाति जनजाति समाज को संदेश दे दिया गया कि आप अब वंचित नहीं रहेंगे। और तीसरा, सामाजिक भागीदारी का संदेश। इसलिए मैंने वीडियो के शुरू में आपसे कहा था कि भारतीय जनता पार्टी एक चुनाव खत्म होने के बाद दूसरे चुनाव की तैयारी में लग जाती है। डीएससी समाज को वर्गीकरण करने से क्या वंचित यानी कि डीप्राइव्ड शेड्यूल कास्ट को इसका कितना फायदा मिलेगा? क्या इससे सामाजिक भागीदारी का संदेश जाएगा? और क्या नायब सिंह सैनी ताल ठोक कर कह सकेंगे कि हम जो कहते हैं वो करते हैं, पहली कलम से पहला वायदा पूरा कर दिया? आप हमारी इन बातों से कितना सहमत हैं? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएँ।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।